Hello everyone, welcome to my channel Learn With Fayeja. आज हम एक ऐसी हेल्थ प्रॉब्लम और उसके सोल्यूशन के बारे में बात करेंगे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अंडर आर्म्स में यानी कि बगल में आपको फोड़े हो रहे हैं। तो आप यहाँ पे देखिए ज़्यादातर इस तरीके से ये जो फोड़े हैं वो आपके बगल में गर्मियों में बनते हैं और उसे हम बाल तोड़ की फुंसी भी कहते हैं, because जहाँ से हमारी स्किन का ये जो हेयर है, जो बाल है, वो टूट जाता है, तो टूटने के कारण वहाँ पे इस तरीके से छोटी-छोटी फुंसी हो जाती है और फुंसी होने के बाद वो बड़ा होकर फोड़ा बन जाता है। थर्ड जो प्रॉब्लम है उसमें ये रहता है कि गुलाबी और गहरे रंग की वहाँ पे गांठ बन जाती है, इस तरीके से बड़ा गांठ जैसा फॉर्मेशन बन जाता है और ये जो गांठ है उसे बाल कूप भी कहते हैं। तो उसके आसपास आपको रेडनेस और सूजन इस तरीके से पूरी दिखती है। Then skin पर एक उभरी गांठ जैसा आपको लग सकता है, आप यहाँ पे देख सकते हैं इस तरीके से उभार आ सकता है और इसकी जो रेडनेस है वो दो सेंटीमीटर तक फैली रहती है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं दो सेंटीमीटर और कभी-कभी दो सेंटीमीटर से ज़्यादा भी हो सकता है। तो ये जो सभी हेल्थ प्रॉब्लम है और ये जो सभी सिम्टम्स हैं वो उसके अकॉर्डिंग हम कह सकते हैं कि जो पेशेंट है उसको स्किन एब्सेसेस की बीमारी हो सकती है। ये जो स्किन एब्सेसेस है उसे हम नॉर्मल लैंग्वेज में फोड़े या फिर फुंसी भी कहते हैं, जो कि ज़्यादातर लोगों को गर्मियों में होते हैं, because अंदर का टेम्परेचर और बाहर का टेम्परेचर वो मैच नहीं होता, तो उसके कारण आपको कहीं पे भी बॉडी पे फोड़े फुंसी हो सकते हैं। तो आज हम फोड़े फुंसी यानी कि स्किन एब्सेसेस के बारे में सीखेंगे। तो यहाँ पे आप लिस्ट ऑफ ये जो चैप्टर्स देख रहे हैं, ये जो सारे चैप्टर्स हैं उसके बारे में आज का हमारा डिटेल वीडियो लेक्चर रहेगा। तो सबसे पहले समझते हैं इंट्रोडक्शन से कि स्किन एब्सेसेस, उसे हम फोड़े फुंसी तो कहते ही हैं, लेकिन ये किस तरीके से बनता है। तो ये कॉन्टाजिनियस स्किन इन्फेक्शंस है, यानी कि छूने से ये फैलता है। अब ये जो है वो बनता कैसे है, तो हमारी बॉडी में हेयर फॉलिकल्स होता है, यानी कि हेयर का जो रूट होता है जहाँ से हेयर उगता है, निकलता है बाहर, उसके साथ साथ ऑयल ग्लैंड्स भी होती है। तो ये जो ऑयल ग्लैंड्स है वो यहाँ पे इस तरीके से इकट्ठा होती है। वो इकट्ठा होने के बाद स्किन के हेयर के थ्रू अगर बाहर नहीं निकलते तो वो पस फॉर्मेशन में डब्ल्यूबीसी के रूप में आपकी बॉडी में इकट्ठा हो जाता है और उसके साथ साथ ये जो बैक्टीरिया है वो भी जमा होते हैं और उसके कारण क्या होता है, आपका जो स्किन है वहाँ पे इन्फेक्शन हो जाता है, जिसे हम स्किन एब्सेसेस कहते हैं।
तो ये किस कारण से होता है, इस बैक्टीरिया का नाम क्या है? तो इस बैक्टीरिया का नाम है स्टेफाइलोकोकस ऑरियस। तो ये एक ऐसा बैक्टीरिया है जो स्किन के अंदर ही फाउंड किया जाता है। अब हम बात करेंगे कि स्किन एब्सेसेस जो होते हैं वो बॉडी पर कहाँ कहाँ होते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरीके से अंडर आर्म्स में ये जो फोड़ा बन गया है, ये जो एब्सेस है वो इस तरीके से आपको दिखता है और वहाँ पे पस फॉर्मेशन हो जाता है, वाइट कलर का वहाँ से डिस्चार्ज होने लगता है। तो यहाँ पे ये आप वीडियो को पोस्ट करके देख सकते हैं, ये जो साइट्स हैं, ये जो लोकेशंस हैं, वहाँ पे आपको स्किन एब्सेसेस हो सकते हैं। तो वीडियो को पोस्ट करके भी आप इसे रीड कर सकते हैं। आगे हम उसके कॉजेस के बारे में सीखेंगे कि इसके कारण क्या है। तो सबसे पहला जो कारण रहता है वो है पुअर हाइजीन। अगर आप अपनी पर्सनल हाइजीन यानी कि साफ सफाई ज़्यादा नहीं रख रहे हैं, बाथिंग प्रॉपर नहीं कर रहे हैं, तो उसके कारण भी आपको हो सकता है। दूसरा है पुअर न्यूट्रिशंस, आपका फूड वो प्रॉपर नहीं है, न्यूट्रिशन वैल्यू वाली आप फूड नहीं ले रहे हैं तो उसके कारण भी आपको स्किन पे गर्मियों के कारण हो सकते हैं। या फिर आपकी बॉडी कोई ऐसे केमिकल के एक्सपोजर में है, कोई ऐसे केमिकल के टच में आई है तो उसके कारण भी आपको बन सकते हैं। स्टेफ इन्फेक्शन यानी कि स्टेफाइलोकोकस जो इन्फेक्शन होता है, जो कि हमारी बॉडी में ही स्टेफाइलोकोकस ऑरियस बैक्टीरिया होता है, वो खुद से ही इन्फेक्शन क्रिएट करता है। ओबेसिटी यानी कि जिसका वज़न बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है, बॉडी में इम्यूनिटी वीक हो गई है, आपकी इम्यून सिस्टम कमज़ोर है, या फिर आपकी स्किन पे बार बार इन्फेक्शंस बन रहे हैं, तो ये जो सारे कारण हैं वो स्किन एब्सेसेस होने के रह सकते हैं। आगे हम सिम्टम्स के बारे में सीखते हैं इसके सिम्टम्स क्या हैं। Because इसका जो सिम्टम्स है वो ये है कि सबसे पहले जब भी आपको फोड़ा होगा, एब्सेस होगा, वहाँ पे आपको पेन होगा। Because ये जो फोड़ा है ये तब तक बाहर नहीं निकलेगा जब इसमें से पस फॉर्मेशन बाहर नहीं निकलता है। तो ये जो पस फॉर्मेशन है वो इकट्ठा होता है और ये जो स्किन है वो आपकी स्ट्रेच यानी कि खिंचती रहती है। ये स्किन आपकी जितनी भी खींचती है उसके दौरान आपको पेन फील होता है। तो इसमें पस फॉर्मेशन रहता है और पस को हम डब्ल्यूबीसी कहते हैं, बैक्टीरिया कहते हैं, जो कि इकट्ठा होने के बाद वहाँ पे एक उभार सा बन जाता है और दिन ब दिन उसकी साइज इंक्रीज होती रहती है। वो छूने से फैल सकता है। येलो और वाइट कलर का आपको सेंटर में दिख सकता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं येलो और वाइट या फिर ब्राउन कलर का आपको इस तरीके से लेयर दिखेगा।
Then reddish purplish in colour. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरीके से जितना भी ये फैला हुआ है, जितनी भी ये एरिया कवर्ड है, वहाँ पे पर्पल और रेडनेस या फिर light pink, dark pink colour का हम डिफरेंट वेरिएशंस के कलर में उसे देखते हैं। तो यहाँ पे रेडिश पर्पलिश कलर है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं किस तरीके से आपको डिफरेंट दिखेगा। Then उसके आसपास आपको सूजन भी दिख सकती है। तो ये इसके सिम्टम्स रहते हैं। वीडियो के मैं आपको बताना चाहती हूँ हमारी एक बुक जिसका नाम है डिजीज एंड ट्रीटमेंट। तो आप यहाँ पे इस वीडियो में देख सकते हैं इस तरीके से पूरी कलर प्रिंटेड बुक आएगी। तो अगर आपको हमारी ये बुक चाहिए और हमारे साथ ऐसे ही स्टडी करना आपको अच्छा लगता है तो उसके लिए आप हमें इस व्हाट्सअप नंबर के थ्रू कांटेक्ट करें और अपनी जो बुक है वो आप बेस्ट ऑफर में रुपीज़ सेवन फोर्टी नाइन में अपने घर पे मंगवा सकते हैं। तो इस तरीके से बुक का कवर पेज रहेगा और आपकी डिलीवरी कम्प्लीटली फ्री रहेगी। नाउ आगे हम देखते हैं उसके डायग्नोसिस कि इसके निदान क्या है। तो सबसे पहले जिनको भी एब्सेसेस है, जिनको भी फोड़े फुंसी हुए हैं, वहाँ पे उसका फिजिकल एग्जामिनेशन होगा, यानी कि ये जो एब्सेस है वो कितना फैला हुआ है, कितना डायमीटर है उसका, कितना सेंटीमीटर तक है और किस तरीके से बना हुआ है। Then उसकी स्किन बायोप्सी। स्किन बायोप्सी में आगे तो हमने बहुत सारी स्किन बायोप्सी देखी, लेकिन आज हम नए तरीके से सीखेंगे because यहाँ पे आप देख सकते हैं इस, ये जो है वो इंजेक्शन्स है। तो इंजेक्शन के थ्रू स्किन बायोप्सी कैसे होगी? तो ये जो फोड़ा है, फॉर एग्जांपल यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये एक फोड़ा है, यहाँ पे ये है, ये इंजेक्शन्स है। तो इंजेक्शन में ये जो लिक्विड है वो बॉडी के अंदर इंसर्ट किया जाता है और दूसरी ओर से इंजेक्शन्स के थ्रू ये जो पस फॉर्मेशन है वो इंजेक्शन में लेके उसका एग्जामिन करते हैं। इस तरीके से ये जो बॉयल्स है और फोड़े फुंसी जिसे हम एब्सेसेस कहते हैं उसका स्किन बायोप्सी हो सकता है। Now treatment के बारे में सीखिए कि इसका इलाज क्या है, कैसे घर पे इसका होम रेमेडीज में आप ट्रीटमेंट कर सकते हैं विदाउट मेडिकेशन। तो सबसे पहले आपको अपनी जो बॉडी है, जहाँ पे भी आपको फोड़े फुंसी है, उसे रेगुलरली वॉश करना है जेंटली। एंटीबैक्टीरियल सोप यूज़ कीजिए because जो भी बैक्टीरिया है उसे हमें किल करना है, उसके लिए एंटीबैक्टीरियल सोप यूज़ करने होंगे। आप अपने जो क्लोथ्स है वो किसी और के साथ शेयर ना करें। अपनी जो जगह है वो आपको क्लीन रखनी है, मॉइस्चर वाला क्लोथ रखना है जिससे आपको ये जो इन्फेक्शन है वो फैले ना। Then turmeric, turmeric यानी कि हल्दी, उसमें एक मेन इंग्रेडिएंट होता है वो है कुरक्यूमिन। तो कुरक्यूमिन जो है वो एक एंटीबैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज प्रोवाइड करता है, तो वहाँ पे आप टर्मरिक भी लगा सकते हैं। उसके बाद कैस्टर ऑयल, उसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी यानी कि जहाँ पे भी सूजन है वो आपको सूजन कम करेगी। Tea tree oil antibacterial and antiseptic की प्रॉपर्टी देता है। नीम ऑयल अगेन वेरियस इसकी कैटेगरी है, तो ये जो होम रेमेडीज़ है वो आप अपने जो बॉयल्स है, एब्सेसेस है, वहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और रो ओनियन भी लगा सकते हैं, उसमें भी एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी होती है, यानी कि बैक्टीरिया को किल करने की प्रॉपर्टी होती है। नाउ उसके अलावा अगर आपको होम रेमेडीज से ठीक नहीं हो रहा है तो ओटीसी मेडिसिन लीजिए, एंटीबायोटिक्स है, पेन रिलीवर्स है, देन एंटीबैक्टीरियल सोप और लास्ट में सर्जरी का ऑप्शन भी रहता है। आगे हम सीखेंगे उसकी ट्रीटमेंट यानी कि मेडिसिन्स के बारे में। तो सबसे पहला जो ऑप्शन रहता है वो ये है कि फोरसेफ यानी कि सेफ्यूरोक्साइम एक्सेटिल। तो इसका जो कंटेंट है वो पेशेंट को फाइव एम जी में दिया जाता है, दिन में एक बार या फिर दो बार। एमोक्सिसिलिन एंड पोटेशियम क्लेवालोनेट, ये ब्लूमॉक्स सी की एंटीबायोटिक्स आती है, तो ये भी पेशेंट को दी जाती है एक टेबलेट दिन में एक बार या फिर दो बार। क्लिंडामाइसिन, तो क्लिंडामाइसिन भी आपको अच्छी प्रॉपर्टी देती है जिससे कि आपका जो ग्रोथ हो गया है, जहाँ पे बैक्टीरिया का ग्रोथ है, जो पेन हो रहा है वो उसे रिड्यूस करता है। तो ये एक कैप्सूल दिन में एक से दो बार पेशेंट को सप्लाई कर सकते हैं। नाउ उसके बाद आती है जेल। तो जेल में क्लिंडामाइसिन एंड निकोटिनामाइड की कॉम्बिनेशन मेडिसिन है नियो क्लीन जेल। तो ये जो नियो क्लीन जेल है वो पेशेंट को दिन में दो से तीन बार अप्लाई करने के लिए दे सकते हैं। कोट्राइमोक्सोल, कोट्राइमोक्साजोल टैबलेट, तो ये जो टैबलेट है वो दिन में एक बार या फिर दो बार पेशेंट को प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। लेकिन ये जो मैं आपको मेडिसिन्स बता रही हूँ उसमें से आपको सिंगल मेडिसिन और आपको सिंगल क्रीम या फिर आप कॉम्बिनेशन थेरापी भी दे सकते हैं। सभी मेडिकेशंस पेशेंट को नहीं देनी है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अगर ज़्यादा वहाँ से पस फॉर्मेशन और वगैरह हो रहा है तो उसको ड्राई करने के लिए आप पाउडर भी दे सकते हैं। इसमें आप, जो वेल नोन है वो है नियोस्पोरिन। तो नियोस्पोरिन में भी हमने वीडियो बनाया है, तो आप मेरी चैनल पे जाके नियोस्पोरिन के बारे में डिटेल में सीख सकते हैं। तो दिन में दो से तीन बार आपको वहाँ पे स्प्रिंकल करना है। तो नियोमाइसिन की क्रीम्स भी आती है, ऑइंटमेंट भी अवेलेबल है, दिन में दो से तीन बार अप्लाई करें। स्किन और ऑप्थेल्मिक यूज़ के लिए होती है। उसके बाद जो है वो डॉक्सीसाइक्लिन कैप्सूल, तो वन कैप्सूल दिन में एक बार या फिर दो बार प्रिस्क्राइब कीजिए। सिफाड्रॉक्सिल 500 एम जी में अवेलेबल है, इसके लिए आपको वन टैबलेट ही देनी है दिन में एक बार या फिर दो बार। सिफेक्साइम पोटेशियम क्लेवानोनेट की टैक्सिम ओ सी वी टू हंड्रेड के कॉम्बिनेशन मेडिसिन में अल्केम फार्मास्यूटिकल कंपनी बनाती है, तो ये जो टैबलेट है वो आपको दिन में एक बार ही पेशेंट को देना है।
देन मिनोसाइक्लिन, तो मिनोसाइक्लिन भी यहाँ पे एक ऑप्शन रहता है आपके लिए, एक टेबलेट दिन में एक बार। लिनेजोलिड टैबलेट लिएज 600, तो ये भी अच्छी प्रॉपर्टी देती है बॉयल्स को, एब्सेसेस को मिटाने के लिए, कम करने के लिए, इन्फ्लेमेशन कम करने के लिए, तो एक टेबलेट दिन में एक बार। एजिथ्रोमाइसिन, एजिथ्रोमाइसिन एजिसिप 500 के नाम से है और मार्केट में दूसरी भी अवेलेबल्स है। तो एजिथ्रोमाइसिन के अगर आप 500, अ, डोज दे रहे हैं तो दिन में एक बार, और अगर आप 250 डोज दे रहे हैं तो उसे आप दिन में दो बार प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। नाउ एरिथ्रोमाइसिन स्टीयरेट, तो ये भी 500 में अवेलेबल है, तो इसका भी सेम डोज रहता है, एक टेबलेट दिन में एक बार। नाउ एस बी एल की बात करें तो ये एक होम्योपैथिक मेडिसिन है। S B L world class homeopathy सबसे नंबर 1 आती है। तो इसकी जो मेडिसिन जेल है एक्ने, बायोटिक और पिंपल्स के लिए, तो ये बर्बेरिस एक्विफोलियम जेल है, तो ये जेल दिन में 2 से 3 बार अप्लाई करें। एस बी एल के वाइप क्लियर एक्ने लोशन भी आता है, तो बॉयल यानी कि फोड़े फुंसी उसे हम एक तरीके से एक्ने के रूप में भी जानते हैं, तो दिन में दो से 3 बार आपको वहाँ पे अप्लाई करना है। क्लोट्रिमाजोल बेक्लोमिथाजोन का कॉम्बिनेशन भी है, ये भी क्रीम आप दिन में 2 से 3 बार प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। फोडम सिप्ला बनाती है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं नंबर ऑफ कॉम्बिनेशन में आपको मिल जाती है, जैसे कि नियोमाइसिन, मिकोनाजोल, क्लोबेटाजोल। तो ये जो, अ, कॉम्बिनेशन मेडिसिन है वो भी आप दिन में 2 से 3 बार अप्लाई करने के लिए पेशेंट को प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। म्यूपिरोसिन ऑइंटमेंट भी है, ये भी सेम तरीके से अप्लाई करनी है। और फ्यूसिडिक एसिड, फ्यूसिडिक एसिड इसलिए कि वहाँ पे जो सूजन आ गई है और वहाँ पे जो इन्फ्लेमेशन हो गया है, इन्फ्लेमेशन और सूजन के बाद पेशेंट को वहाँ पे ईचिंग हो सकती है, खुजली आ सकती है, तो उसको रिड्यूस करने के लिए आप पेशेंट को फ्यूसिडिक एसिड अप्लाई कर सकते हैं। तो इसे भी इस तरीके से आपको पेशेंट को देना है। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो आपको ये वीडियो भी अच्छा लगेगा। ऐसे ही डिजीज़ एंड मेडिसिन के बारे में जानकारी चाहिए तो आप मेरे चैनल को यहाँ से सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को टर्न करना ना भूलें। Thank you for watching my video.